रोजनी के पर्व दिपावली पर मातालक्षमी की पूझा की जाती है और कहा जाता है कि दिवाली के दिन मालक्षमी की पूझा से धन धन की कमी नहीं रहती हमेशा भंडार भरा रहता है जवलपुर शहर में 1100 साल पुराने महालक्षमी मंदिर में दीवाली के दिन 24 गंटे का विशेश पुजा और अनुस्ठान होता है इस मंदिर में जो है कहा जाता है कि मंदिरों की सिद्धी भी मिलती है यहां अतर कोई अगर एक माला का पार्ट कर ले तो बाहर किये हुए सोजो है माला पार्ट के ब्राबर अफल मिलता है इस मंदिर में वगवान सुर्य की पहली किरन मा के चर्णों तक महुस्ती है बताया जाता है कि यहां आने वाले भक्तों ने कई बार देखा है कि माता लक्षमी की पतिमा का चोईस घंटे में तीन बार स्वरूप बदलता है जिसमें सुबह सफेद दोपहर में पीला तो महीं शाम को निला हो जाता है यह पतिमा जबलपूर के पंच मठा मंदर में स्थाफित है आपको बता दे कि मंदर में पांच गूबंज होने के कारण इस मंदर को पंच मठा मंदर के नाम से भी जाना जाता है आपको बता है आपको बता है